है फ्रेंड्स, आप लोग को स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल Eduhumsafar सफ़र सफलता की ओर। आज हम आप लोग लिए बिहार पुलिस को जो नई बहाली इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट की आई है, उसके लिए eduteriya द्वारा practice set निकाला गया। यह जो practice set है वॉल्यूम वन निकाला गया, जो कि इसमें कुल दस practice set दिया गया है, जो कि इसमें से एक से तीन तक हम Discussion करा दिए हैं। अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो उसके लिए हम अलग से प्लेलिस्ट बना दिए, आप वहाँ से ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि यह जो सेट है बिहार पुलिस का जो नया पैटर्न है दसवीं कक्षा अथवा समकक्ष स्तर, उसी स्तर पर तैयार किया गया है। इस वजह से यह टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक बिहार पुलिस के लिए रुक्मणी प्रकाशन का वॉल्यूम वन practice set निकाला था, जिसमें कुल practice set संख्या तीस जो दिया गया था, उसमें तीसों का हम प्रैक्टिस सेटों का Discussion कराए हैं। अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो उसके लिए भी हम अलग से प्लेलिस्ट बना दिए, आप लोग वहां से जरूर देख लीजिएगा। और एक किरण पब्लिकेशन का भी practice set निकला था, जिसमें कुल 20 practice set था, बीसों का हम Discussion कराए हुए हैं। अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो उसको भी देख लीजिएगा। यह तीनों जो practice set है, अगर आप बिहार पुलिस का एग्जाम देने वाले हैं तो जरूर देखिएगा, क्योंकि यह इससे क्वेश्चन आने की पूरा संभावना रहेगा। इस वजह से यह बहुत इंपॉर्टेंट practice set है। आइए देखते हैं, आज हम practice set नंबर चार का Discussion कराने वाले हैं। थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आप लोग को आसानी से दिख पाए। आइए शुरुआत करते हैं। इसका पहला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या दिया गया है। तो इसका पहला क्वेश्चन दिया गया है कि महोत्सव का अर्थ क्या होता है। तो महोत्सव का अर्थ जो होता है समारोह या जलसा होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। वह उत्सव जिसके पीछे किसी व्यक्ति या स्थान का महानता का व्याख्या हो, उसे हम लोग महोत्सव कहते हैं। तो यह जो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया है कि आप कौन से सर्वनाम है, बताना है आपकी आप जो शब्द है वो कौन सा सर्वनाम है। तो आप जो सर्वनाम होता है निजीवाचक सर्वनाम होता है। यह इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। जान लेते हैं कि निजीवाचक सर्वनाम होता क्या है। तो जिस सर्वनाम शब्द का प्रयोग वक्ता स्वयं के लिए करता है उसे हम लोग निजीवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे आप हुआ या अपना हुआ या स्वयं हुआ या खुद हुआ, ये जो शब्द है ये सब निजीवाचक को इंडिकेट कर रहा है। तो इससे पता चलता है कि यह निजीवाचक सर्वनाम है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कंठ से निकलने वाली ध्वनि कौन सी है, बताना है आपको कंठ से निकलने वाली ध्वनि कौन सी है। तो यह हो जाएगा क ख ग घ अंग जो है यह सब कंठ से निकलने वाला है। तो इसमें जो दिया गया है ए नंबर, यह इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। जान लेते हैं कि कंठ से ध्वनि क्या होता है। तो वह वर्ग के सभी ध्वनियां का उच्चारण कैसे होता है, तो कंठ से उच्चारण होता है, उसी को क्या कहा जाता है, तो उसे कंठ ध्वनि कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन समूहवाचक संज्ञा नहीं है। इसमें बताना है कि समूहवाचक संज्ञा इसमें से कौन सा नहीं है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि समूहवाचक संज्ञा होता क्या है। समूहवाचक संज्ञा वह शब्द है जिसके इस्तेमाल वस्तुओं के समूह को परिभाषित करने के लिए किया जाता है। याद रखिएगा, किसी भी समूह को इंडिकेट करने के लिए या परिभाषित करने के लिए शब्द को प्रयोग किया जाता है, उसी को क्या कहा जाता है, तो समूहवाचक संज्ञा कहा जाता है। तो यह जो क्या हो जाएगा इसका देख लेते हैं, इसमें बताना कि कौन सा नहीं है। तो देख लेते हैं वर्ग, वर्ग जो है समूहवाचक है, किसी वर्ग के बारे में बता रहा है। फिर अगला है सेना, सेना भी एक समूह की तरह होता है। फिर अगला है सभा, सभा भी बहुत सारे लोग मिल के करते हैं, इस वजह से यह समूह ही होता है। उसके बाद झरना, झरना जो होता है वो समूह नहीं होता है, तो इसमें का जो सही आंसर हो जाएगा, नहीं चूज करना था तो इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया तोपची में कौन सा प्रत्यय है, बताना आपको कि तोपची जो शब्द है इसमें कौन सा प्रत्यय होता है। तो इसमें जो प्रत्यय जो हो जाएगा, प्रत्यय वह होता है किसी शब्द के बाद में लग के उसके अर्थ को परिवर्तन कर देता है, उसी को कहते हैं प्रत्यय। तो इसमें प्रत्यय तोप प्लस ची जो हो जाएगा इसका प्रत्यय हो जाएगा, तो ची क्या हो जाएगा इसका सी नंबर, ची प्रत्यय हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया है स्वयंसाची किसका पर्यायवाची शब्द है, बताना आपको स्वयंसाची जो शब्द दिया गया वह किसका पर्यायवाची है। तो देख लेते हैं इसमें जो दिया गया है इसका सही आंसर हो जाएगा अर्जुन को हम लोग स्वयंसाची के नाम से भी जानते हैं, तो इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। और अर्जुन का पर्यायवाची क्या होता है, तो और होता है धनंजय होता है, कौतीय होता है और कांतिसूत होता है। उसके बाद कपि ध्वज, ये सब किसका है, तो अर्जुन का है। फिर यहाँ दिया गया कृष्ण, कृष्ण का पर्यायवाची क्या होता है, तो वासुदेव, सारथी, मुरलीधर, हरि, नंदलाला, यह सब किसका है, तो कृष्ण का है। यहाँ दिया गया युधिष्ठिर, यह किसका होता है, यह हो जाता है कौतन्य या धर्मराज या धर्मपुत्र का यह होता है। उसके बाद दिया गया यह विष्णु, विष्णु का पर्यायवाची क्या होता है, तो चक्रपाणि या लक्ष्मीपति या दामोदर, ये सब किसका है, ये सब विष्णु का है। अगला देख लेते हैं, दिया गया आह्वान का विपरीतार्थक शब्द बताना है। इसमें बताना है कि आह्वान जो शब्द है इसका अपोजिट शब्द क्या हो जाएगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि आह्वान का अर्थ क्या होता है। तो किसी शुभ कार्य में सम्मिलित होने के लिए किसी देवी देवता को आदर पूर्वक स्थापित करने की प्रक्रिया को हम लोग आह्वान कहते हैं। तो इसका विपरीत क्या हो जाएगा, तो इसका विपरीत हम लोग फिर उसका विसर्जन करते हैं, तो इस वजह से विपरीत क्या हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा, विसर्जन। अगला देख लेते हैं, दिया गया सूरज को दीपक दिखाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है। तो इसका जो सही अर्थ हो जाएगा प्रसिद्ध व्यक्ति का परिचय देना, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि महर्षि का संधि विग्रह क्या होगा, बताना है कि महर्षि जो शब्द है उसका संधि विग्रह क्या हो जाएगा। तो इसका संधि विग्रह हो जाएगा महा प्लस ऋषि हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा यह क्या हो जाएगा, तो बी नंबर हो जाएगा, जो कि यह कौन सी संधि है, तो यह गुण संधि का एग्जाम्पल है, याद रखिएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया है द्विज इनमें से किसका पर्यायवाची शब्द नहीं है। थोड़ा क्वेश्चन में मिसप्रिंट है, या नहीं होकर यहाँ क्या हो जाएगा, नहीं नहीं होगा। इसमें क्वेश्चन होगा द्विज इनमें से किसका पर्यायवाची है, तो इसमें बताना है कि द्विज किसका पर्यायवाची है, तो यह जो हो जाएगा ब्राह्मण का हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। ब्राह्मण का पर्यायवाची जो होता है द्विज होता है, उसके बाद विश्व होता है, उसके बाद भूदेव होता है, वामन होता है, याद रखिएगा। उसके बाद जान लेते हैं पक्षी का पर्यायवाची क्या होता है, तो पक्षी का पर्यायवाची होता है चिड़िया, परिंदा, नभचर या खेचर, ये सब किसका होता है, तो पक्षी का होता है। फिर अगला दिया गया बादल। बादल का क्या होता है? तो बादल के पर्यायवाची जो होता है जलधर होता है, मेघ होता है, अभ्र होता है और धर होता है, याद रखिएगा। उसके बाद दिया गया चंद्रमा। चंद्रमा का क्या होता है? तो चंद्रिका, हिमकर, कलानिधि, ये सब किसका होता है? तो चंद्रमा का होता है पर्यायवाची, याद रखिएगा। इसका जो क्वेश्चन था थोड़ा मिसप्रिंट था, नहीं इसमें मिटा देना, उसके बाद सही हो जाएगा। तो इसका आंसर जो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि अंग्रेजी से क्वेश्चन दिया गया, select the most appropriate word to the fill the blanks. यहाँ फिलिंग द ब्लैंक्स में अप्रोप्रिएट वर्ड भरना है। तो दिया गया our society is dash by the evil of corporation, the integrity of even senior official in the dispute. इसका जो सही आंसर हो जाएगा यह इन डेंजर हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। इंडेंजर्ड मतलब होता क्या है? तो इंडेंजर्ड मतलब होता है विलुप्त होने के कगार पर। वही यहाँ दिया गया इंडिकेटेड। इंडिकेटेड मतलब क्या होता है? तो संकेतक होता है। फिर स्पेसिफाइड होता है। स्पेसिफाइड मतलब क्या होता है? तो निर्देशित होता है। जबकि यहाँ दिया गया आइडेंटिफाइड। आइडेंटिफाइड मतलब होता है पहचान किया। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, याद रखिएगा। आगे देख लेते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, इसका पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि उसमें पीछे का भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा। अगर टेलीग्राम का लिंक आपसे ओपन नहीं होता है तो आप direct at the rate of Edu Humsafar search कीजिए, उससे आपको डायरेक्ट टेलीग्राम मेरा मिल जाएगा। अगर अभी तक चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन है जिसको जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आइए देखते हैं बारह नंबर क्वेश्चन दिया गया। दिया गया कि from the given option identify the segment in the sentence which the content the grammatical error. इसमें बताना है ग्रामेटिकल एरर इसमें कौन सा है, वह एरर चूज करना है इसमें। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा गलत दिया गया। तो दिया गया कि as a painter he are good if not better than Suresh. तो इसका इसमें जो गलत दिया गया है ही आर गुड जो दिया गया गलत दिया गया है। यह किसमें दिया गया? तो सी में यह दिया गया गलत है। इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, हो जाएगा वह ही इज गुड हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया select the option that means the same of the given idioms. इसमें एडम्स बताना है। तो दिया गया है hit the nail on the head. तो इसका एडम्स जो हो जाएगा इसका हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, एक्यूरेटली राइट हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। इसका अर्थ होता है सच्चाई बता देना। अगला देख लेते हैं, दिया गया है, देख लेते हैं, दिया गया कि sentence the most appropriate option in the given filling the blanks में चूज करना है। तो दिया गया discovery of India by dash Jawaharlal Nehru. तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा by has been written Jawaharlal Nehru हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। डिस्कवरी जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह जो लिखा गया जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया select the Synonyms of the given word. यहाँ साइनो बताना है मतलब पर्यायवाची बताना है। तो दिया गया रेजिस्टेंस, रे, रेजिस्टेंस का जो पर्यायवाची जो हो जाएगा, रेजिस्टेंस मतलब होता क्या है, तो प्रतिरोध होता है, जो कि इसका क्या हो जाएगा, तो इसका रिफ्यूजल हो जाएगा पर्यायवाची। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। इसका रिफ्यूजल मतलब होता क्या है, तो इनकार करना हो जाएगा। फिर यहाँ दिया गया है इंथ्यूज्म दिया गया है, इसका अर्थ होता है उत्साह होता है। फिर यहाँ अप्रूवल दिया गया, अप्रूवल मतलब होता है अनुमति, जबकि यहाँ रिकॉग्नाइजेशन दिया गया, इसका अर्थ होता है मान्यता। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, select the antonyms of the given word. यहाँ एंटोनिम्स बताना है मतलब अपोजिट शब्द बताना है। तो दिया गया एपारेंट, एपारेंट दिया गया तो इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है प्रकट। तो प्रकट होता है तो इसका हिडन जो हो जाएगा या पर्यायवाची या सॉरी अपोजिट हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, क्योंकि हिडन मतलब होता है छिपाना। फिर देख लेते हैं, दिया गया यहाँ एपियलिंग, एपलिंग दिया गया है तो इसका अर्थ होता है प्रकट करना। उसके बाद दिया गया ओबियस, ओबियस जो होता है इसके मतलब होता है जाहिर करना। फिर यहाँ लाइकली, लाइकली मतलब दिया होता है संभावित। अगला देख लेते हैं, दिया गया select the wrongly spelled word. यहाँ जो गलत दिया गया उसको चूज करना है। तो इसमें जो गलत दिया गया बी नंबर गलत दिया गया है, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। इसका सही क्या हो जाएगा, तो इम्ब्रेस दिया गया जो कि इम्ब्रेस हो जाएगा, E M B A double R A double S हो जाएगा। इसका अर्थ होता है शर्मिंदा करना। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि select the meaning of the given idioms, इसमें एडम्स बताना है। तो दिया गया टू स्ट्रेन एवरी नर्व, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा टू प्यूट मैक्सिमम इफर्ट हो जाएगा, हर संभव प्रयास करना हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, सॉरी डी नहीं सी नंबर हो जाएगा, टू प्यूट मैक्सिमम इफर्ट हो जाएगा। इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया select the antonyms of the given word. यहाँ एंटोनिम्स बताना है मतलब अपोजिट बताना है। तो दिया गया एलाइन, एलाइन मतलब क्या होता है, तो विदेशी या अपरिचित होता है। तो इसका जो ये नेटिव हो जाएगा, क्योंकि नेटिव मतलब होता है, इसका अर्थ होता है परिचित। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। फिर यहाँ दिया गया फॉरेनर, फॉरेनर क्या होता है, तो इसके मतलब विदेशी होता है, जबकि अनफैमिलियर दिया गया है, इसका अर्थ होता है अपरिचित। फिर यहाँ दिया गया ओवरेंस, ओवरेंस मतलब क्या होता है, तो विदेश होता है। तो याद रखिएगा एलियन मतलब क्या होता है, तो विदेशी या अपरिचित होता है। तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, तो परिचय परिचित हो जाएगा, नेटिव हो जाएगा। इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि select the most appropriate word of the filling the blanks. इसमें मोस्ट अप्रोप्रिएट वर्ड भरना है जो फिलिंग द ब्लैंक्स में दिया गया है। तो देख लेते हैं यहाँ क्या दिया गया है, the Indian cricket team was in a dash mood after winning the series. इसका जो सही आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जुबलिएंट हो जाएगा। जुबलिएंट मतलब क्या होता है, तो खुशी पूर्वक होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा D number sorry B number हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, किस नियम को जड़त्व के नियम भी कहा जाता है? बताना है आपको कौन सा नियम है जिसे हम लोग जड़त्व के नियम के नाम से जानते हैं। यह जो जानते हैं न्यूटन के गति का पहला नियम किससे जानते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि न्यूटन के गति के नियम कुल कितने हैं, तो यह जो है तीन है, जो कि इसमें से पहला नियम क्या कहता है, तो पहला नियम कहता है न्यूटन के गति का पहला नियम, जो वस्तु विरामावस्था में है वह विरामावस्था में रहेगी तथा जो वस्तु गतिमान में है वह गतिमान में रहना चाहता है जब तक से कोई उस पर बाह्य बल न लग जाए। उसी को हम लोग और किस नाम से जानते हैं, तो उसे जड़त्व के नियम के नाम से जानते हैं। अगला जो होता है न्यूटन के गति के दूसरा नियम, जो कि उसको क्या कहते हैं, तो वस्तु के संवेग के आया बदलाव वस्तु के आरोपित बल के समानुपाती होता है तथा सामान्य दिशा में घटित होता है। उसी को हम लोग दूसरा नियम कहते हैं, जो कि आवेग जो होता है द्वितीय नियम से ही संबंधित है। आवेग का मतलब होता है संवेग में परिवर्तन होता है। आगे देख लेते हैं जो होता है न्यूटन के तीसरा नियम क्या होता है, तो न्यूटन के तीसरा नियम जो होता है यह होता है प्रत्येक क्रिया के सदैव बराबर एवं विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया करना, वह तीसरा नियम होता है। याद रखिएगा, यह जो क्वेश्चन पूछा था कि जड़त्व के नियम किसे कहते हैं, तो यह न्यूटन के गति के नियम को कहते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया मनुष्य में स्टार्च जैसे कार्बोहाइड्रेट के पाचन निम्नलिखित में से किस भाग में शुरू होता है, तो यह जो होता है मुख्य गुहिका में होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। ये मुख्य गुहिका क्या होता है, यह जो होता है आहार नाल का अग्र द्वार है, जो कि दो ओष्ठों के द्वारा, ओठ के द्वारा रक्षित होता है और मुख्य गुहा में खुलता है तथा मुख्य गुहिका की लाइनिंग उत्पत्ति में एंटोडर्मन होता है। याद रखिएगा, यहाँ दिया गया छोटी आंत, छोटी आंत क्या होता है, तो क्षुद्रांश या छोटी आंत यह जो होता है मानव पाचन तंत्र का एक महत्वपूर्ण भाग होता है, जो कि आमाशय से प्रारंभ होकर बृहद बड़ी आंत का पूर्ण होता है। यह क्षुद्रांश में ही भोजन को सबसे अधिक पाचन और शोषण होता है। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देंगे किस भाग में सबसे ज़्यादा भोजन का पाचन या अवशोषण होता है, तो यह छोटी आंत में ही होता है। उसी को हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो इसे हम लोग क्षुद्रांत के नाम से जानते हैं। अगला है मलाशय। मलाशय क्या होता है, तो बृहदांत के अंतिम भाग जो होता है उसे हम लोग मलाशय कहते हैं, रेटिकुलम कहा जाता है उसे। अगला देख लेते हैं, दिया गया ग्रास नली। ग्रास नली क्या होता है, तो ग्रास नली जो होता है इसकी लंबाई लगभग 25 सेंटीमीटर लंबा होता है, जो कि सक्रिय पेशीय नली की जैसा होता है। यह ग्रास नली होता है। याद रखिएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, मुख्य गुहिका हो जाएगा। इसका सही आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया उत्तल दर्पण द्वारा बनाने वाले प्रतिबिंब सदैव डैश होते हैं, तो यह जो होते हैं यह आभासी और सीधा होते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। यह जो उत्तल दर्पण होता है इसका परावर्तक सतह जो होता है यह बाहर की तरह उभरा रहता है।
अगला देख लेते हैं, दिया गया कॉर्निया के पीछे एक गहरे रंग की पेशीय संरचना होती है जिसे डैश कहा जाता है। बताना आपको कि कॉर्निया के पीछे एक गहरा रंग का पेशीय संरचना होता है उसे क्या कहा जाता है? तो ये से कहा जाता है आइरिस। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि कॉर्निया क्या होता है। यहाँ दिया गया कॉर्निया यह क्या होता है? तो कॉर्निया आँख का वह पारदर्शी हिस्सा है जिस पर बाहर का प्रकाश पड़ता है एवं आँख का दो तिहाई भाग है। याद रखिएगा यह जो है कॉर्निया आँख का दो तिहाई भाग है जिसमें बाहरी आँख को रंगीन हिस्सा, पुतली और लेंस का प्रकाश देने वाला हिस्सा शामिल होता है। फिर यहाँ दिया गया प्यूपिल। प्यूपिल क्या होता है? तो परितारिका यानी आइरिस के केंद्र में मौजूद काले घेरे के आंख की पुतली कहते हैं। उसके बाद दिया गया दृष्टि पटल। दृष्टि पटल क्या होता है? तो एक तरह का प्रकाश संवेदी पर्दा होता है जो कि आंखों के पृष्ठ भाग में स्थित होता है। फिर यहाँ दिया गया लेंस। लेंस क्या होता है? तो यह जो होता है लेंस पारदर्शक और समांग माध्यम का वह भाग है जो वक्र पृष्ठों का एक वृक्ष पृष्ठ और एक समतल पृष्ठ से घिरा हुआ रहता है, उसे हम लोग लेंस कहते हैं। तो आइए देखते हैं अगला क्या होता है। अगला दिया गया डैश बताता है कि तापमान और दाब की समान परिस्थितियों में गैसों के प्रसार की दर उनके घनत्व के वर्गमूल का व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो यह जो बताता है यह ग्राहम के नियम बताता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। ग्राहम के नियम जो है यह बताता है, वही दिया गया केपलर का नियम क्या होता है। तो केपलर का नियम जो होता है यह जो होता है यह ग्रहीय गति या ग्रह कैसे गति करते हैं उसके बारे में जो नियम दिए थे वो केपलर के नियम के तहत दिए थे। अगला है जो पास्कल का नियम। पास्कल का नियम क्या होता है? तो जब किसी बंद पात्र में रखे द्रव के किसी एक भाग पर संतुलन अवस्था को दाब लगाया जाता है तो बिना क्षय हुए संपूर्ण द्रव के सभी दिशाओं में समान रूप से संचरित हो जाता है। वह किस नियम के कारण? तो यह पास्कल के नियम के कारण होता है। यहाँ दिया गया टिंडल के नियम। टिंडल का नियम क्या होता है? तो जब प्रकाश किसी कोलाइडी माध्यम से होकर गुजरता है तो प्रकाश का प्रकीर्णन होता है तथा प्रकाश का मार्ग दिखाई देने लगता है। प्रकाश की यह घटना जो होती है उसी को हम लोग टिंडल प्रभाव कहते हैं। याद रखिएगा इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया गया निम्नलिखित में से किस विटामिन को नियासिन के नाम से भी जाना जाता है? बताना आपको कौन सी विटामिन है जिसे हम लोग नियासिन के नाम से जानते हैं। यह जो जानते हैं विटामिन बी थ्री को जानते हैं। याद रखिएगा इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। यहाँ दिया गया बी वन। बी वन का रासायनिक नाम क्या होता है? तो बी वन का रासायनिक नाम होता है थाइमिन होता है। अगला दिया गया यहाँ बी टू। बी टू का रासायनिक क्या नाम होता है? तो इसका होता है राइबोफ्लोविन होता है। फिर यहाँ दिया गया vitamin B four. Vitamin B four का रासायनिक नाम क्या होता है? जो कि विटामिन बी फोर जो होता है, बी फोर कोई रासायनिक हो, होता ही नहीं, विटामिन होता ही नहीं है। यहाँ अगर बी फाइव हो जाता है या बी थ्री हो जाता है तो बी थ्री को हो जाता है जो कि दिया गया यहाँ नियासिन होता है। यहाँ बी फाइव जो हो जाए तो बी फाइव का होता है, उसके हम लोग पैंथोथेनिक अम्ल कहते हैं।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा किण्वन एंजाइम वसा को तोड़ने में मदद करता है? तो यह जो मदद करता है यह लाइपेज करता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जान लेते हैं यहाँ एंजाइम क्या होता है। तो एंजाइम एक तरह का प्रोटीन है जो कोशिकाओं के अंदर पाया जाता है। एंजाइम मानव शरीर में केमिकल प्रक्रिया को तेज करने में मदद करता है। फिर यह लाइपेज क्या होता है? तो लाइपेज जो होता है, लाइपेज एक पाचन एंजाइम है जिसे कभी-कभी पाचक रस भी कहा जाता है। पाचक रस के रूप में इसे जाना जाता है, जो कि वसा के पाचन में यह सहायता करता है। अगला देख लेते हैं, दिया गया राइबो न्यूक्लीज, यह क्या होता है? तो यह जो होता है एक प्रकार का न्यूक्लीज है जो कि आरएनए के क्षरण के छोटे घटकों में उत्प्रेरित करता है। यहाँ दिया गया इमाइलेज, इमाइलेज क्या होता है? तो यह जो होता है इमाइलेज एक एंजाइम है जो कि एक प्रकार के प्रोटीन जो आपके शरीर को कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने में मदद करता है, उसी को हम लोग इमाइलेज कहते हैं। तो याद रखिएगा इसका क्या आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर जो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा असंपर्क बल नहीं है? इसमें बताना कि असंपर्क बल इसमें से कौन सा नहीं है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा नहीं है। तो इसमें जो दिया गया घर्षण जो दिया गया असंपर्क बल नहीं है। अब असंपर्क बल होता क्या है? तो वह बल जो किसी वस्तु के संपर्क में आए बिना ही वस्तु बल का अनुभव करे उसे असंपर्क बल कहा जाता है। फिर यहाँ दिया गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षण क्या होता है? तो गुरुत्वाकर्षण बल वह है जो वस्तुओं के पृथ्वी के केंद्र की ओर गिरने के कारण बनता है, वह होता है गुरुत्वाकर्षण। और दिया गया यहाँ चुंबकीय, चुंबकीय क्या होता है? तो वह जो होता है एक दूसरे को अपने तरफ अटैच करता है, वो एक उसका ऐसा गुण होता है जो एक दूसरे को वो अपने तरफ अटैच करने के गुण रखे उसे को चुंबकीय गुण कहते हैं। उसके बाद स्थितिक वैद्युत होता है, यह क्या होता है? तो स्थित विद्युत में अभिक्रिया किसी वस्तु के सतह पर निर्मित हुए विद्युत आवेश होता है, जो कि आवेश पदार्थ का वह गुण है जिसके द्वारा वह वैद्युत प्रभाव को चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करता है। फिर यहाँ दिया गया घर्षण, घर्षण क्या होता है? तो वह बल जो वस्तुओं को दो सतहों के बीच संपर्क में आने को सापेक्षिक गति को विरोध करता है उसी को घर्षण बल कहते हैं। तो यहाँ जो हो जाएगा आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से कौन से ब्रायोफाइटा का एक सामान्य प्रकार है? यह जो सामान्य प्रकार जो हो जाएगा इसका जो सही आंसर हो जाएगा मर्चेटिया हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब एक लोहे का कील को कॉपर सल्फेट के डैश रंग में घोल में डुबाया जाता है तो उसका रंग डैश में बदल जाता है। तो यह जो बदल जाता है इसका जो सही आंसर हो जाएगा यह नीले रंग में घोल में जब डुबाया जाता है तो उसका रंग जो होता है हरा बदल जाता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि किस खनिज या विटामिन की कमी से गर्दन की ग्रंथि या सूजी हुई दिखाई देती है? तो यह जो देता है आयोडीन की कमी से दिखाई देता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यहाँ दिया गया विटामिन सी, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड होता है। तो यह इसके कमी से क्या कौन सा रोग होता है? तो इसके कमी से जो होता है स्कर्वी रोग हो जाता है या मसूड़े का फूलना यह रोग होता है, याद रखिएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया है पेशीय ऊतक तीन प्रकार की होती है, निम्नलिखित में से कौन से उनमें से एक नहीं है? बताना है कि आपको पेशीय ऊतक जो तीन प्रकार का होता है तो इनमें से कौन सा एक नहीं है। तो देख लेते हैं कौन सा नहीं है। तो पहला दिया गया चिकनी, जो कि सही है। अगला हृदय, ये भी सही है। अगला है कंकाल, ये भी सही है। अगला है सेसमोडाइड, जो कि यह नहीं है। इसका जो आंसर हो जाएगा वह डी नंबर हो जाएगा। याद रखिएगा, इसमें बताना है कि कौन सा नहीं है, तो इसमें से डी नंबर जो है नहीं है, इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, राहुल बेरी बेरी से पीड़ित है, उसे किसकी कमी है? बताना है आपको कि राहुल जो है बेरी बेरी रोग से पीड़ित है, तो वह किस विटामिन की कमी से वह पीड़ित है? तो यह जो पीड़ित है विटामिन बी वन से पीड़ित है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या होता है? तब विटामिन बी वन का रासायनिक नाम होता है थाइमिन हो जाता है। उसके बाद देख लेते हैं विटामिन के, विटामिन के का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन ए के का रासायनिक नाम फ्यूलोक्यूनोन होता है। वहीं यहाँ दिया गया विटामिन ए, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका होता है रेटिनॉल होता है। फिर विटामिन सी का अभी हाल ही में बताएं क्या होता है, तो विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया है कि कपास को उगाने के लिए डैश तापमान, हल्की बारिश या सिंचाई पहले से युक्त डैश दिन और तेज धूप की आवश्यकता होती है। तो यह जो आवश्यकता होती है यह उच्च तापमान होता है, जबकि 210 दिनों को तेज धूप की आवश्यकता होती है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया पादप कोशिका जंतु कोशिका में भिन्न होती है क्योंकि उनमें कोशिका झिल्ली के चारों ओर एक अतिरिक्त परत होती है जिसमें क्या कहा जाता है? तो यह जो कहा जाता है यह कोशिका भित्ति कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि the philosophy of the bomb के लेखक कौन है? तो इसके जो लेखक हैं यह हो जाएगा भगवती चरण बोहरा है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि व्योमित्रा नामक भारतीय रोबोट किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो यह जो विकसित किया गया है इसरो द्वारा विकसित किया गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि पृथ्वी की सतह के ऊपर भू स्थित उपग्रह का भूमध्य रेखीय परिधियों में ऊंचाई लगभग होता है। यह जो ऊंचाई होता है छत्तीस हजार किलोमीटर होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि भारत का प्रथम वायसराय कौन थे? बताना है आपको कि भारत का पहला वायसराय कौन बने थे? तो यह जो बने थे लॉर्ड कैनिंग बने थे। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। यह लॉर्ड कैनिंग जो थे भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल तथा ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत के प्रथम वायसराय थे। इनके समय में सबसे महत्वपूर्ण घटना जो हुआ था अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुआ था इन्हीं के काल में हुआ था, याद रखिएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है।
सितारा देवी किस विद्या से संबंधित है? बताना आपको कि सितारा देवी जो है वह किस विद्या से संबंधित है? यह जो संबंधित है यह कथक नृत्य से संबंधित है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया गया है कि सार्क का सबसे नया सदस्य देश कौन सा है? सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि सार्क की स्थापना कब हुआ था। तो सार्क की स्थापना जो हुआ था सात से आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को। याद रखिएगा कहीं कहीं सात दे देता है, कहीं कहीं आठ दे देता है। तो यह कब हुआ था? तो सात या आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को हुआ था, जो कि इसका मुख्यालय कहाँ है? तो मुख्यालय इसमें इसका जो है काठमांडू नेपाल में है। जो कि इसमें सदस्य संख्या देशों की कौन कौन सी है? तो इसमें जो सदस्य देश है भारत है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, नेपाल है, भूटान है, श्रीलंका है, मालदीव है और नया में जो इसमें शामिल हुआ है वह अफगानिस्तान है। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा है कि नया सदस्य कौन सा है? तो इसका नया सदस्य जो है अफगानिस्तान, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए? तो न्यूनतम आयु जो होना चाहिए तीस वर्ष होना चाहिए। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। यही राज्यसभा जो है इसे हम लोग इसे हम लोग अस्थायी सदन भी कहते हैं, क्योंकि ये कभी भी भंग नहीं होता है। और इसका कार्यकाल कितने साल का होता है? तो इनका कार्यकाल जो होता है, इनके सदस्यों का कार्यकाल जो होता है छः साल का होता है। जो कि यह किस राज्यसभा का किस अनुच्छेद में चर्चा है? तो अनुच्छेद अस्सी में राज्यसभा का चर्चा है। आगे देख लेते हैं, दिया गया स्वेज नौ परिवहन नहर भूमध्य रेखा के किस भाग को जोड़ता है? तो यह जो जोड़ता है लाल सागर को जोड़ता है। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। ये स्वेज नहर का यही क्वेश्चन पूछ दे कि राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो यह जो राष्ट्रीयकरण किया गया था 26 जुलाई 1956 को मिस्र के राष्ट्रपति कर्नल नासिर द्वारा किया गया था। याद रखिएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया है केसर का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है? बताना आपको कि केसर का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है? यह जो है जम्मू कश्मीर है। एक यही जम्मू कश्मीर ही है जहाँ केसर पाया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र विविधता का तत्व स्थल हॉट स्पॉट है? तो यह जो हॉट स्पॉट जो है यह पश्चिमी घाट है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि ग्रीन पार्क कानपुर में किस खेल से संबंधित है? बताना आपको ग्रीन पार्क जो कानपुर में स्थित है वह किस खेल से संबंधित है? तो यह जो संबंधित है वह क्रिकेट से संबंधित है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन पूछ दे कि ग्रीन पार्क स्टेडियम जो है यह कानपुर में है, लेकिन ईडन गार्डन कहाँ है? तो ईडन गार्डन जो है वो कोलकाता में है, जो कि ये भी क्रिकेट के लिए है। फिर वानखेड़े स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो यह जो है मुंबई में है। उसके बाद मोटेरा क्रिकेटी स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो यह जो है अहमदाबाद में है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम है। याद रखिएगा इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय मानक समय ग्रीनविच मीन समय से कितना आगे था और पीछे था। यह जो देख लेते हैं कितना आगे या पीछे है, यह जो आगे है साढ़े पाँच घंटा आगे है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि यह भारत में साढ़े बयासी डिग्री जो कि पूर्वी देशांतर जो इलाहाबाद के निकट नैनी से गुजरता है। क्वेश्चन पूछ देगा कहाँ से गुजरता है, तो इलाहाबाद के नैनी से गुजरता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक यूएसए स्थानीय पवन है। बताना है कि यूएसए के स्थानीय पवन इसमें से कौन सा है, देख लेते हैं। तो यहाँ जो चिनुक दिया गया यूएसए में बहने वाली एक स्थानीय पवन है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। यहाँ देख लेते हैं दिया गया फॉर्न। फॉर्न जो होता है यह आल्प्स पर्वत स्विट्जरलैंड के क्षेत्र में बहने वाली पवन है। और अगला दिया गया हरमट। हरमट जो है यह पश्चिमी सहारा अफ्रीका में बहने वाली एक पवन क्षेत्र है। उसके बाद यहाँ मिस्ट्रियल दिया गया है। मिस्ट्रियल जो होता है यह स्पेन और फ्रांस के क्षेत्र में यह बहने वाली स्थानीय पवन है। याद रखिएगा, ये सब क्वेश्चन पूछता है तो आप लोग इसको जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, नागार्जुन परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है। बताना है आपको नागार्जुन परियोजना जो है भारत में किस नदी पर स्थित है। तो यह जो स्थित है कृष्णा नदी पर स्थित है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शहर यमुना नदी के किनारे स्थित नहीं है। इसमें बताना है कि इसमें कौन सा शहर है जो यमुना नदी के किनारे स्थित नहीं है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा नहीं है। तो पहला दिया गया हरिद्वार। हरिद्वार जो है यह उत्तराखंड में यह गंगा नदी के किनारे स्थित है, जबकि दिल्ली, मथुरा और आगरा जो है यमुना नदी के किनारे स्थित है। तो यहाँ बताना है कि यमुना के किनारे कौन सा नहीं स्थित है। तो यह जो हरिद्वार जो है इसका आंसर हो जाएगा। यह जो है गंगा नदी के किनारे है तो इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे। बताना है आपको कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन बने थे। तो यह जो बने थे वल्लभ भाई पटेल बने थे। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। वही देख लेते हैं कि स्वतंत्र भारत का प्रथम मंत्रिमंडल कब बना था। तो स्वतंत्र भारत का प्रथम मंत्रिमंडल उन्नीस सौ सैंतालीस में बना था, जिसमें जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री विदेशी मामले और वैज्ञानिक शोध के बने थे, जबकि यही डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो बने थे यह कानून मंत्री बने थे। वही मौलाना अब्दुल कलाम जो बने थे शिक्षा मंत्री बने थे, जबकि जॉन मथाई बने थे रेलवे और परिवहन मंत्री बने थे। आर के षटमुखम सेठी जो बने थे यह वित्त मंत्री बने थे। याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछ देता है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, भारत में प्रथम अंग्रेजी समाचार पत्र प्रारंभ किया गया था। तो यह जो प्रारंभ किया गया था जे ए हिक्की के द्वारा प्रारंभ किया गया था 1780 में। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया किसने अवंती के शासक चंद्रप्रद्योत के इलाज के लिए अपने राजवैद्य जीवक को भेजा था। यह जो भेजे थे बिंबिसार ने भेजे थे। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से कौन से विषय समवर्ती सूची के अंतर्गत नहीं आता है? बताना है आपको कि इसमें से कौन सा विषय विषय है जो कि समवर्ती सूची के अंतर्गत नहीं आता है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा दिया गया है। तो यहाँ जो दिया गया है शिक्षा, जो कि समवर्ती सूची है, वन ये भी समवर्ती सूची है, परिवार नियोजन ये भी है। अगला दिया गया पंचायती राज, पंचायती राज जो है यह स्थानीय स्वशासन, यह क्या होता है? तो यह राज्य सूची का विषय है, जो कि यह समवर्ती सूची के अंतर्गत नहीं आता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ब्राह्मणी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? बताना आपको कि ब्राह्मणी नदी किसकी सहायक नदी है? तो यह जो नदी है यह महानदी की सहायक नदी है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे, यह महानदी जो नदी है वह कहाँ बहती है? तो यह जो उद्गम इसका है छत्तीसगढ़ राज्य में सिहावा क्षेत्र में उद्गम होता है, जबकि बंगाल की खाड़ी में जाकर यह गिर जाती है। इसकी और कौन सहायक नदी है? तो एक बैतरणी नदी भी है जो कि महानदी की ही सहायक नदी है। अगला देख लेते हैं, दिया गया है कि मैनरहीन रेखा किन दो देशों के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? तो यह जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है रूस और फिनलैंड के बीच में बनाती है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि मैगी नट रेखा किसके बीच सीमा बनाती है? यह जो बनाती है जर्मनी और फ्रांस के बीच मैगी नट रेखा बनाती है, याद रखिएगा। अगला देख लेते हैं, चार्ल्स माउंट केफ और रणजीत सिंह के मध्य अमृतसर की संधि किस वर्ष हुआ था? तो यह जो संधि हुआ था 1809 में हुआ था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया भारत एक पंथ निरपेक्ष राज्य है, यह संविधान में कहाँ लिखा गया है? तो यह जो लिखा गया है यह प्रस्तावना में लिखा गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि संविधान की प्रस्तावना में किस संविधान संशोधन द्वारा परिवर्तन किया गया था? तो यह जो परिवर्तन किया गया था बयालीसवीं संवैधानिक संशोधन 1976 द्वारा किया गया था। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। इसके तहत कौन सा शब्द इसमें जोड़ा गया था? तो इसके तहत प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़ा गया था। वो कौन कौन सा शब्द था? तो समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, यह तीन शब्द जो बयालीसवीं संवैधानिक संशोधन 1976 द्वारा प्रस्तावना में जोड़ा गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से किस ग्रह का घूर्णन गति सर्वाधिक है? बताना है कि इसमें से किसका दिया गया है जो कि घूर्णन गति सबसे ज़्यादा है। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो है बृहस्पति का है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि करीब लगभग 10 घंटे में अपने अक्ष पर एक बार घूम जाती है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि भारत में, भारत के उत्तरी मैदान में शीतकालीन वर्षा होती है। बताना है आपको भारत के उत्तरी मैदान में शीतकालीन वर्षा कहाँ होती है? यह जो होती है यह पश्चिमी विक्षोभ के कारण यह कहाँ होती है? तो यह पंजाब, राजस्थान और दिल्ली के क्षेत्र में होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस अनुसूची में दल बदल संबंधी प्रावधान किया गया है? तो यह जो किया गया है यह दसवीं अनुसूची में किया गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यह कब किया गया था? तो दसवीं अनुसूची संविधान के बावनवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस के द्वारा जोड़ा गया था। इसमें दल बदल संबंधी प्रावधानों का उल्लेख किया गया, जबकि वही ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज से संबंधित, जबकि बारहवीं अनुसूची में नगर निकाय से संबंधित चर्चा किया गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दिया गया समुद्र का स्थल की ओर बढ़ना कौन सा संचरण है? तो यह जो है ऋणात्मक संचरण है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि दो समानांतर भ्रंशों के बीच धंसे हुए भाग को क्या कहा जाता है? यह जो कहा जाता है भ्रंश घाटी कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, यहाँ दिया गया कि भारत के लिए पहला फैक्ट्री एक्ट कब पारित किया गया था? तो भारत के लिए पहला फैक्ट्री एक्ट जो पारित किया गया था अठारह सौ इक्यासी में पारित किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। और वही 1875 में सभी कारखानों में स्थित के स्थिति के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए एक समिति नियुक्त की गई थी, जो कि अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के समय पहला कारखाना अधिनियम लागू किया गया था। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देगा किसके काल में किया गया था, तो यह लॉर्ड लॉर्ड रिपन के काल में किया गया था अठारह सौ इक्यासी में। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि किस देश में प्रति व्यक्ति आय अधिक होती है वह देश क्या होता है? बताना है आपके, जिस देश में प्रति व्यक्ति आय अधिक हो जाता है तो वह देश क्या कहलाता है? तो यह जो कहता है विकसित कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा विकसित कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत निम्न में से कौन शामिल किया जाता है? बताना है आपको कि प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत इनमें से कौन सा शामिल किया जाता है। तो देख लेते हैं, पहला दिया गया आयकर, तो आयकर जो होता है यही शामिल किया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि रुपये का सर्वप्रथम अवमूल्यन कब हुआ था? बताना है आपको कि रुपया का सर्वप्रथम अवमूल्यन कब किया गया था? यह जो किया गया था सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनचास में किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। जान लेते हैं कि अवमूल्यन होता क्या है। तो अवमूल्यन में आंतरिक मूल्य प्राय गिराते हैं, अर्थात जब किसी देश द्वारा मुद्रा की विनिमय दर अन्य देशों की मुद्रा से कम किया जाता है तो इस स्थिति को हम लोग अवमूल्यन कहते हैं। भारत में अभी तक तीन बार अवमूल्यन किया गया। वह कब कब? तो पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था, दूसरी बार उन्नीस सौ में किया गया था और तीसरी बार उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था। तो इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर, पहली बार पूछा है तो उन्नीस सौ उनचास हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि भारतीय संविधान के अनुसार भारत का वह धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया। यह जो घोषित किया गया था मूल संविधान के द्वारा घोषित किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि स्वतंत्रता के बाद विभिन्न रियासतों को भारतीय संघ में जोड़ने में किस भारतीय नेता का प्रमुख योगदान रहा है? यह जो रहा है सरदार वल्लभ भाई पटेल का रहा है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। सरदार वल्लभ भाई पटेल को और किस नाम से हम लोग जानते हैं? तो महात्मा गांधी नहीं है, लौह पुरुष की उपाधि से नवाजे थे, जो कि इन्हें हम लोग आधुनिक भारत के निर्माता कहते हैं। और इनका एक मूर्ति बनाया गया जो कि स्टैचू ऑफ यूनिटी के नाम से जाना जाता है, जो कि यह कहाँ बना है? तो यह गुजरात में बना है। फिर यही क्वेश्चन पूछ दे कि स्वतंत्र भारत के पहले तीन साल तक देश के यह उप प्रधानमंत्री, गृह मंत्री तथा सूचना और प्रसारण मंत्री थे। वही क्वेश्चन ये भी पूछ देगा ये कितने रियासतों के एकीकरण किए थे? तो यह जो किए थे पाँच रियासतों को एकीकरण किए थे। वही हैदराबाद के निजाम इसमें शामिल होने का नहीं शामिल हो रहे थे तो उन्हें सेना के द्वारा आत्मसमर्पण करवाए थे। वही अगला क्वेश्चन पूछ दे कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दिया था? तो सरदार की उपाधि बारदोली की महिलाओं द्वारा उन्हें उपाधि दिया गया था। यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है, इस वजह से यह याद रखिएगा। इसके बाद यही क्वेश्चन पूछ दे, इनका जन्म दिवस कब मनाया जाता है? तो इनका जन्म दिवस जो मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है, जो कि उसी के दिन हम लोग और किस नाम से मनाते हैं? तो इनके जन्मदिन को हम लोग राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाते हैं। इसका जो आंसर जगह एक नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया हाल ही में प्रतिष्ठित संतों का मानवतावादी पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? तो यह जो प्रदान किया गया है सोनम वांगचुक को प्रदान किया गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि होनरू रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा प्रकाशित ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 के अनुसार भारत अड़सठ यूनिकॉर्न के साथ इंडेक्स में कौन सा स्थान पर है? तो भारत का जो स्थान है यह तीसरा स्थान है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि 18 अप्रैल 2023 को भारत में पहला एप्पल स्टोर कहाँ खोला गया है? यह जो खोला गया मुंबई में खोला गया है। यह जो इसका आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि हाल ही में किस संगठन ने उभरते खतरों के लिए तैयार और लचीलापन पहल शुरू किया गया है? तो यह जो शुरू किया है विश्व स्वास्थ्य संगठन ने शुरू किया है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गर्मियों में पानी की कमी को दूर करने के लिए जल बजट को अपनाने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो यह जो बन गया है तेलंगाना बना है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज किसने पहनाया गया है? तो यह जो पहनाया गया है यह नंदिनी गुप्ता हो जाएंगी। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि हाल ही में किस राज्य में बी आर अंबेडकर की 125 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है? यह जो किया गया है तेलंगाना में किया गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि अड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2023 के संबंध में कौन सा सुमेलित नहीं है? इसमें बताना है कि कौन सा गलत है। तो देख लेते हैं, सबसे पहले दिया गया सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी है? तो गंगूबाई काठियावाड़ी, जो कि सही है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता जो कि पुरुष में राजकुमार राव, ये भी सही है। अगला है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री महिला में आलिया भट्ट, ये भी सही है। तो तीनों सही है। उसके बाद यही क्वेश्चन पूछ दे कि सबसे सर्वश्रेष्ठ निर्देशक कौन थे? तो संजय लीला भंसाली थे। तो इसमें दिया गया है कि कौन सा गलत बताना है, तो इनमें से कोई गलत नहीं है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में समावेशी विकास थीम के तहत नौ अभियान शुरू किया है? यह जो अभियान शुरू किया है मध्य प्रदेश ने शुरू किया है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। 25 अप्रैल को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के पहले डिजिटल साइंस पार्क की आधारशिला कहाँ रखी है? तो यह जो रखे हैं केरल में रखे हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा।
अगला देख लेते हैं, दिया गया कि हाल ही में माड़ा को भारत का पहला गांव घोषित किया गया, वह किस राज्य में स्थित है? तो यह जो स्थित है उत्तराखंड में स्थित है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारतीय उद्योगपति रतन टाटा को सर्वोच्च सर्वोच्च नागरिक सम्मान अपना दिया है? यह जो दिया है ऑस्ट्रेलिया ने दिया है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि अब रीजनिंग और मैथ्स का क्वेश्चन है, जो कि इसका हम एक्सप्लेनेशन पीडीएफ में दे देंगे, आप लोग वहां से देख लीजिएगा। इसका पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम से अगर आप लिंक से नहीं जुड़ पाते हैं तो डायरेक्ट आप सर्च कीजिए मेरे चैनल का नाम at the rate Eduhumsafar Telegram पे सर्च कीजिएगा, आपको वहाँ चैनल आ जाएगा, वहाँ आप उससे जुड़ के पीडीएफ पा सकते हैं। उसमें पुराना भी पीडीएफ आपको मिल जाएगा, वहाँ से इससे मिल ले सकते हैं। और अगर अभी तक चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।